Hello friends, welcome to my channel crack your competition with Anjali. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग कोशिका संरचना एवं कोशिका विज्ञान टॉपिक से रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को पढ़ने वाले हैं। फ्रेंड्स, यदि आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल हो सकती है, क्योंकि इस टॉपिक से काफ़ी सारे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी आगे आने वाली सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सकें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर अवश्य कीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, जीव विज्ञान की वह शाखा जिसमें कोशिका का अध्ययन किया जाता है कहलाती है cytology, ब हिस्टोलॉजी, सा साइकोलॉजी, द फिजियोलॉजी। तो कोशिका का जो अध्ययन है वो कहलाता है cytology. ऑप्शन नंबर आई इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, निम्नलिखित में से कोशिका का ऊर्जा घर यानी कि पावर हाउस कौन कहलाता है? ए गोल्जी बॉडी, ब Mitochondria, सा राइबोसोम, ड lysosome. तो कोशिका का ऊर्जा घर यानी का कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है Mitochondria को। ऑप्शन नंबर बाईस का सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री। फ्रेंड्स, मैंने इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन हैं काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आपके एग्जाम में काफ़ी बार पूछे गए हैं, तो वीडियो को स्किप किए बिना लास्ट तक देख-, देखिएगा। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए का अवलोकन किसने पहली बार किया? आ आर्थर कॉर्नबर्ग, ब हरगोविंद खुराना, सा एम डब्ल्यू नेसबर्ग, द वॉटसन एवं क्रिक। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ आर्थर कॉर्नबर्ग ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, निम्न में से कौन सा जीव कोशिका सिद्धांत का अनुसरण नहीं करता है? आ जीवाणु, ब विषाणु, सा कवक, द पौधे। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ब विषाणु। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, कोशिका का आत्मघाती थैला किसे कहा जाता है? आ lysosome, ब राइबोसोम, सा डिक्टियोसोम, द फेगोसोम। तो कोशिका का आत्मघाती थैला कहा जाता है lysosome को। ऑप्शन नंबर आ इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, केंद्रक में कौन सा तरल पदार्थ पाया जाता है? आ कोशिका द्रव्य, ब प्रोटा, ला, protoplasm, सा केंद्रक द्रव्य, द न्यूक्लियोसोम। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सात केंद्रक द्रव्य। केंद्रक में केंद्रक द्रव्य पाया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, यूकैरियोटिक कोशिकाओं में प्लाज्मा झिल्ली किसकी बनी होती है? आ फॉस्फोलिपिड, ब लाइपोप्रोटीन, सा प्रोटीन, द फॉस्फोप्रोटीन। तो यूकैरियोटिक कोशिकाओं में प्लाज्मा झिल्ली बनी होती है फोस्फोलिपिड की। ऑप्शन नंबर आ इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवित शरीर में कोशिका तथा ऊतक के मरने को क्या कहते हैं? ए आ है न्यूट्रोफिल, ब नेफ्रोसिस, सा नेक्रोसिस, द नियोप्लासिया। तो जीवित शरीर में कोशिका तथा ऊतक के मरने को कहते हैं नेक्रोसिस, नेक्रोसिस कहते हैं। ऑप्शन नंबर सा इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्न में से कौन जीवित सबसे छोटी कोशिका है? आ जीवाणु, ब माइकोप्लाज्मा, सा विषाणु, द खमीर। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ जीवाणु। जीवाणु सबसे छोटी जीवित कोशिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, केंद्रक के अलावा डीएनए कहाँ पाया जाता है? ए गोल्जी बॉडी में, ब Mitochondria में, सा राइजो राइबोसोम में, द अंतर्द्रव्यीय जालिका में। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब Mitochondria में। केंद्रक के अलावा डीएनए Mitochondria में पाया जाता है। नेक्स्ट है इलेवन नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है? आ डीएनए एक आनुवंशिक पदार्थ है जो मुख्यतः प्राणियों में पाया जाता है। ब आरएनए एक आनुवंशिक पदार्थ है जो मुख्यतः विषाणुओं और जीवाणुओं में पाया जाता है। सा डीएनए एक आनुवंशिक पदार्थ है जो सभी विषाणुओं में पाया जाता है। द आरएनए एक आनुवंशिक पदार्थ है जो सभी विषाणुओं में पाया जाता है। तो यहाँ पर सही कथन है ऑप्शन नंबर आ डीएनए एक आनुवंशिक पदार्थ है जो मुख्यतः सभी प्राणियों में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, निम्न में से कौन सा जीवद्रव्यीय अंग यूकैरियोटिक कोशिका में प्रोकैरियोटिक कोशिका के समान माना जाता है? आ Mitochondria, ब गोल्जी बॉडीज, सा lysosome, द ग्लाइऑक्सीजोम। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ Mitochondria. नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, कोशिका की कौन सी संरचना में सूर्य के प्रकाश को अवशोषित करने का रंजक होता है? आ अंतर्द्रव्यीय जालिका, ब केंद्रक, सा हरित लवक, द वर्णी लवक। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा हरित लवक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टीन नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन ऊतक संवर्धन को सही दर्शाता है? आ पौधों और वनों का संरक्षण, ब बागवानी पौधों की वृद्धि एवं प्रसार, सा कृत्रिम माध्यम से जंतु ऊतकों का संश्लेषण, द जंगली जानवरों का बचाव। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा कृत्रिम माध्यम से जंतु ऊतकों का संश्लेषण। नेक्स्ट है फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन, पत्ती की सतह पर उपस्थित छोटे छिद्रों को क्या कहते हैं? आ पिट्स, ब स्टोमेटा, सा ट्राइकोम्स, द हाइडेथोड्स। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर वन स्टोमेटा। पत्ती की सतह पर जो छोटे छोटे छिद्र होते हैं उसे कहते हैं स्टोमेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, क्यूटिकल अनुपस्थित होती है? आ पत्ती में, बा तने में, सा जड़ में, दा फल में। तो क्यूटिकल कहाँ अनुपस्थित होती है? जड़ में। ऑप्शन नंबर सा इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है सेवनटीन नंबर क्वेश्चन, घास की पत्तियों का खुलना मुड़ना किसके कारण होता है? आ, जब इनके पर्ण पर्णम द्योतक पलिसेड और स्पंजी पैरेन्काइमा कायामा में विभाजित होते हैं। बा इनमें स्टोमेटा दोनों तरफ होते हैं। सा इनमें उच्च स्तर का सिलिका होता है। दा इनमें विशेष प्रकार की बलीफॉर्म कोशिकाएं पाई जाती हैं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, इनमें विशेष प्रकार की बलीफॉर्म कोशिकाएं पाई जाती हैं। नेक्स्ट है एटीन नंबर क्वेश्चन, गुणसूत्र का अध्ययन किस अवस्था में सबसे अच्छे से किया जाता है? आ मध्यावस्था, ब पूर्वावस्था, सा मेटाफेज, the zygotene. Right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा मेटाफेज अवस्था में। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइनटीन नंबर क्वेश्चन, पादप ऊतक कितने प्रकार के होते हैं? आ तीन, बा दो, सा पाँच, द छः। तो पादप ऊतक होते हैं तीन प्रकार के। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन, सेल्यूलोज किस प्रकार के पोषक तत्व का उदाहरण है? आ वसा, ब कार्बोहाइड्रेट, सा प्रोटीन, द विटामिन। तो सेल्यूलोज जो है फ्रेंड्स वो कार्बोहाइड्रेट है। ऑप्शन नंबर बाईस का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, कोशिका झिल्ली किस प्रकार की होती है? आ पारगम्य, ब अर्धपारगम्य, सा अपारगम्य, द मुफ्त पारगम्य। तो कोशिका झिल्ली होती है अर्धपारगम्य। ऑप्शन नंबर बाईस का सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, अंतर्द्रव्यी जालिका किसकी उपस्थिति के कारण खुरदरी होती है? आ गोल्जी बॉडी, ब लवक, सा lysosome, द राइजो राइबोसोम। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर द राइबोसोम की उपस्थिति के कारण। नेक्स्ट है ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन, यूकैरियोटिक कोशिका में आरएनए संश्लेषण कहाँ होता है? आ Mitochondria, ब सेंट्रियोल, सा राइबोसोम, द केंद्रक में। तो यूकैरियोटिक कोशिका में आरएनए का संश्लेषण होता है केंद्रक में। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन, किस पेड़ की छाल का उपयोग मसाले में किया जाता है? आ दालचीनी, बा लौंग, सा नीम, दा ताड़ का वृक्ष। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ दालचीनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, वह पौधा जिसकी जड़ें परजीवी की तरह व्यवहार करती हैं। आ फाइकस, वा चंदन, सा कुस्कुटा, दा यूफोरबिया। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा कुस्कुटा जो पौधा है उसकी जड़ें परजीवी की तरह व्यवहार करती हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, निम्न में से किसमें बहुस्तरीय एपिडर्मिस पाई जाती है? अ बोरहेविया, व अमरवेल, सा हेलियंथस, दा नीरियम। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा नीरियम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन, विशिष्ट एपिडर्मल कोशिकाएं जो स्टोमेटल छिद्रों के आसपास पाई जाती हैं उसे क्या कहते हैं? आ एपिथेलियल कोशिकाएं, बा गार्ड कोशिकाएं, सा सहायक कोशिकाएं, दा एसेसरी कोशिकाएं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा गार्ड कोशिकाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty eight number question, intercalary meristem पाया जाता है ए नोड में, बा लेटरल बड में, सा टर्मिनल बड में, दा इंटरबड में। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर दा इंटरबड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन, अफीम के किस भाग से मॉर्फिन प्राप्त होता है? आ पत्ती से, बा तने से, सा छाल से, दा फल आवरण से। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा फल आवरण से। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नंबर क्वेश्चन, पौधे की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? आ सेल्यूलोज, बा ग्लूकोज, सा फ्रक्टोज, दा सुक्रोज। तो पौधे की कोशिका भित्ति बनी होती है सेल्यूलोज से। ऑप्शन नंबर आ इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा रासायनिक समूह कोशिका विभाजन और शाखा निर्माण को प्रभावित करती है? आ साइटोकाइनिन, बा जिब्रेलिन, सा दोमिन, डा ऑक्सिन। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ साइटोकाइनिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कोशिका का नियंत्रण कक्ष नियंत्रण कक्ष किसे कहा जाता है? आ केंद्रक, बा प्लाज्मा, सा lysosome, दा गुणसूत्र। तो कोशिका का नियंत्रण कक्ष कहा जाता है केंद्रक को। ऑप्शन नंबर आ इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन, अनुवांशिक रूप से समान व्यक्तियों के बीच का प्रत्यारोपण क्या कहलाता है? आ ऑटोग्राफ्ट, बा आइसोग्राफ्ट, सा एलोग्राफ्ट, दा जीनोग्राफ्ट। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा आइसोग्राफ्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है।
पौधों में जाइलम किसके लिए उत्तरदायी होता है? आ जल के परिवहन के लिए, बा भोजन के परिवहन के लिए, सा अमीनो अम्ल के परिवहन के लिए, दा ऑक्सीजन के परिवहन के लिए। तो पौधों में जो जाइलम है वो उत्तरदायी होता है जल के परिवहन के लिए। ऑप्शन नंबर आ इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग padap koshika तथा जंतु कोशिका दोनों में पाया जाता है? आ कोशिका भित्ति, बा lysosome, सा हरित लवक, द Mitochondria. तो पौधा padap koshika और जंतु कोशिका दोनों में कौन पाया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द Mitochondria. नेक्स्ट है थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा कोशिकांग कोशिकीय श्वसन के लिए उत्तरदायी है? आ गोल्जी बॉडी, बा Mitochondria, सा केंद्रक, द lysosome. तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा Mitochondria. नेक्स्ट क्वेश्चन है, समान कोशिकाओं के समूह को उनके कार्य के अनुसार क्या कहते हैं? आ ऊतक, ब अंग, सा अंग तंत्र, द कोशिकीय संगठन। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ ऊतक। समान कोशिकाओं के समूह को उनके कार्य के अनुसार क्या कहते हैं? ऊतक कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी एट नंबर क्वेश्चन, कौन से विभज्योतक परिपक्व ऊतकों के बीच में पाए जाते हैं? ए आ इंटरकैलेरी, बा प्राइमरी, सा पार्श्व, दा शीर्षस्थ। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ इंटरकैलेरी। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाली मेरी सारी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।